तो सब लोग तयार हैं साधी का बरात जाने के लिए आज होने वाला है भोली का साधी अरे जल्दी जल्दी करो यार बस छुटने वाली है तो पिछली दिन हम लोग देख रहे थे कि भोली के माबाप इसके साधी के बारे में डिसकस कर रहे थे इसकी मम्मी इसके पापा को बोल रहे थी, कि विसंबर नात के पास क्या नहीं है, सब कुछ है, पैसा है, उत्रा बड़ा दुकान है, इसके पापा बोलते हैं, वो सब तो ठीक है, लेकिन भोली क्या सोचेगी, कि इतने बुढ़े आदमी से मेरा साधी करवा दिया, तो उसकी म अला करेगी, लेकिन कुछ-कुछ गाय ऐसा होती है, जिसको जहां बांद हो, बास चुप-चाप रहेगी, तो उसकी माँ इसको गुंगी गाय से कंपेर कर रही है, बाप रे बाप, अपना बच्ची को गुंगी गाय, तो बगल में भोली, उस सब का बात सुन रहे थी, और अखर इसके साथ साधी करने के लिए बिसंबर नाथ अपने घर से निकल पड़ा, बिसंबर नाथ हो अमीर आदमी था, इसलिए वो बहुत बड़ा पार्टी के साथ आया, साथ में बैंड बाजा सब को भी लेके आया, अपने नहीं बजा रहा था, बजाने वाला आदमी को भी लेक आया था, बहुत सारे रिष्टेदार, बहुत सारे दोस्तों को लेक आया, इस सब को देखके तो भोली का भाप फूले नहीं समाया, बहुत खुस हो गया, वो सोचा नहीं था, कि उसकी सबसे छोटी बेटी का साधी इस प्रकार से होगा, भोली के पापा तो पूरा होने वाला है, वो लोग सोचने लग गया, कि इतना धूमधाम से इसका साधी कैसे हो सकता है, इतना गया जब इसको दुलह मिलेगा, पंडित जी भी आये हुए थे, पंडित जी दुलह को बलाए, मंतर सब पढ़ने लगे, हूम, हूम, साधी उधी होने लगा, फिर दुलह अगर तुम किसी का साधी में जाओगे ना, तो दुलह को तो तुम देख लोगे, लेकिन दुलह हिन कपड़ा ढखाये रहती है, उसका चेहरा तुम देखी नहीं पाओगे, तो वैसा ही, भोली भी चेहरा को ढखाये हुए थी, कोई देखने नहीं सका, विसंबर नात तो ए लाल कलर का घूंगर ढखाये हुई थी, उसके बाद जब जैमाला पहनाने का समय आया, तो बस वही माला पहनाने का टाइम आया, तो फिर पंडित जी ने बोला, विसंबर नात माला को पकरता है, वो माला गेंदा फुल का था, पीला पीला था, मस्त दिख रहा था, तो जैस इनका चेहरा को दिखाने के लिए उसका चुन्डरी को हटाती है, तो बिसंबर नात उसका चेहरा को देखता है, देखे के तो दंग रह जाता है, उसका हाथ वो माला को पहनाने के लिए आगे बढ़ ही नहीं रहा था, जोकि उसका चेहरा में पोक माक्स था, दो साल के उमर में smallpox हुआ था ना तो उसी का poke marks बन गया था उसके बाद भोली फिर अपना ओड़नी को चेहरा में ढख लेती है फिर विशंबरनात बोलता है अपने एगों दोस्त को कि तुमने देखा इसका चेहरा में poke marks है तो फिर उसका एगों दोस्त बोलता है कि तुम भी तो वही सा जवान नहीं हो तुम भी तो बुढ़े हो ठीके कहा अपने बुढ़ा है उसको नहीं देख रहा है और फिर उसका चेहरा में poke marks है उसको देख रहा है उसके बाद विशंबरनात बोलता है कि अगर इसके अपना पगड़ी को विशंबरनात के पैर के पास रख देते हर बोलते हैं कि महराज मेरा इज्जत मत लूटिए प्लीज 2,000 रुपिया में मान जाए विशंबरनात कड़क के बोलता है कि नई 5,000 रुपिया लगेगा ये तुन अपना बेटी को रख लो हम लोग जा रहे है महराज है महराज इज्जत रखिए अगर आप वापस चल जाएंगे तो मैं पूरे गाउं में मुह नहीं दिखाने लाइक रहूंगा तब ठीक है तब पास जार लाओ फिर वो रोते रोते जाता है अब जहां पर वो पैसा रखता था वहां पर चले के एक बंडल पैसा का न पर रहा है कि आदमी से बे जब माला पाहना रहा था उस समय फिर एको महला भोली का चेहरा से ओडनी को हटाई उस समय विसंबर नात ने देखा उसका चेहरा में ना नफरत था ना गुसा था एकदम सिद्धे उसी के तरफ देख रहे थी मतलब ऐसा देख रहे थी कि आने वाला था अभेगो कांड होने वाला है जैसे ही मुँष माला पाहना आने वाला था ओफ से मला को हटा देती है और सिद्धे उस माला जाके यज्व्फ्छ का आग में गिर जाता है सब कोई देखने लगते हैं सबक क्या हो रहे रे फिर भोली जी मैं इस आदमी से साधी नहीं करूंगी, सब की देख की सला हैरान रह जाते हैं, का बोल रहे रहे। इसको तो कुछ सराम है नहीं है, वो अपना घुंगट भी हटा ली थी, देखो तो कितनी बदसूरत दिख रही है और कुछ सरम भी नहीं है। पहले का साधी में महिला को जिसके साथ साधी कर दिया जाता था, वो महिला चुपचाप से उसे साधी कर लेती थी, ऐसा ही रह लेती थी, ऐसा कोई ने बोलती थी, आज कल के साधी में भी तुम देखोगे कि साधी में दुलहिन कुछ ने बोलती है, लेकिन उलोग सोचने लग हो फिर भॉली उठती हैं मोलती है कि अरे परिवार के जत करिके चलते हैं तो मैं इस बूढ करने के लिए त्यार हो गई लेकिन बुढा अदमी से चादी करना मतलब यह नहीं कि मैं कि लालची डरपोक आदमी से साधी करूँ मैं इससे बिल्कुल साधी नहीं करूँगी फिर वो बोलने लग जाती है वहाँ पर एगो अंटी थी वो अंटी बोलने लगती है कि हम लोग तो इसको हर्मलेस काउ समझते थे मतलब गुंगी गाय थी लेकिन अब ये गुंगी काई बोलने लग गई है मैं साधी नहीं करूँगी नहीं करूँगी और कुछ सुनना है तो बोलिये बाबरे वाप इतना बोलने के लहिम्मत भी चाहिए यार तुम्हें तो पता हो गया कि पहले महिला लोग को पुरूष से नीचे ट्रीट किया जाता था पुरूष से कम समझाता था उस समय इस प्रकार से ये बोल दी समझ सकते हो उसके बाद सब को समझ गया कि साधी उदी तो होने वाला नहीं है वापस जाने लगे जो बैंड बज जाते हैं धिरे धिरे साब कोई चले गए वहां पर जो आग जल रहा था वो आग उग सब बुझ गया उसके बाद भोली का पिताजी बोलते हैं कि अब तुम्हारा क्या होगा अब तुमसे कोई साधी नहीं करेगा अब हम लोग तुम्हारा क्या करेंगे तो फिर भोली जाऊंगी नौकरी करूंगी और फिर आपके बुढ़ापे में आपको और मा को सेवा करूंगी आपकी और मा की सेवा करूंगी है ना मैम कहके बोलती है या मैम कहां से आ गई यार ये किनारी खड़ा होके सब कर ड्रामा देख रहे थी क्या क्या चीज हो रहा है तब फिर इसक बोली की टीचर खुस हो रही थी चोकि तुम्हें तो पता ही है जब वो इसकुल जा रहे थे उस समय वो कितना डरती थी लेकिन अब कितना निडर हो चुकी थी बताओ अपना साधी हो रहा है उस समय बीच में बोल उठी यह इतना निडर कैसे हुई इसकुल गई इसलिए हुई इसलिए भईया इसकुल जाओ इलोका साधी नहीं हुआ लेकिन कहानी तो खतम हो गया चलो बाए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में